Good morning everyone. Last class में हम लोगों ने देखा था कि मैथ्स के LARGE NUMBERS होते क्या हैं, उनको रीड कैसे करते हैं, उनको लिखते कैसे हैं। आज हम इसके बेसिस पर बेसिक ऑपरेशंस देखेंगे जिसमें कि addition, subtraction, मल्टीप्लिकेशन और डिवीज़न आएगा। So let's start the class. First of all हम लोग देखेंगे जो बेसिक चीज़ है हमारी कि प्लेस वैल्यू के बेसिस पर डिजिट्स को हम लोग कैसे रखते हैं। सबसे बेसिक चीज़ यही होती है, अगर हमें ये चीज़ आ गई तो हमारे लिए addition, subtraction, मल्टीप्लिकेशन, डिवीज़न और आगे की भी सारी चीज़ें बहुत ईजी हो जाएंगी। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि प्लेस वैल्यू के बेसिस पर हम कैसे लिखते हैं। सबसे फर्स्ट हम लोगों को एक नंबर दे रखा है जिसके अंदर लिखा है five four three two six eight. ये लार्ज नंबर है और इसको रीड कैसे कर, रीड करने पर क्या आएगा और कैसे करते हैं, five lakh forty three thousand two hundred and sixty eight. अब हमें इसे प्लेस वैल्यू के अकॉर्डिंग लिखना है। हम लोगों ने छोटे नंबर्स में हमेशा जब addition करते हैं या अब अपने वर्कबुक्स में भी देखा है या जब टीचर बोर्ड पर लिखते हैं तो भी देखते हैं, तो हम लोग हमेशा देखते हैं टी-, टीचर ऊपर लिखता है H T O, hundred, tens और वंस। ऐसे ही हम हमेशा जब addition, subtraction या कोई भी बेसिक ऑपरेशन करेंगे तो ऊपर हमेशा लिखेंगे जिससे कि हमें एग्जैक्ट प्लेस वैल्यू हमारी पता चल जाए। लास्ट क्लास में हम लोगों ने देखा कि हम रीड कैसे करते हैं, तो हम हमेशा राइट साइड से रीड करना स्टार्ट करते हैं जिससे कि हमें लास्ट डिजिट हमारी पता चल जाती है कि वो कौन सी प्लेस वैल्यू पर आएगी। अगर हम इसमें देखें तो एट वंस प्लेस पर, सिक्स टेंस प्लेस पर, टू हंड्रेड प्लेस पर, थ्री थाउजेंड प्लेस पर, फोर टेन थाउजेंड प्लेस पर और फाइव लैक्स प्लेस पर आया हुआ है। इसको हम लोगों को, क्योंकि इस नंबर में कोई भी डिजिट ज़ीरो नहीं है, कोई भी डिजिट बीच में, अ, छूटी नहीं है, तो मतलब कि जिसको हम लोग ब्लैंक छोड़ सके ऐसा कोई नंबर नहीं है, ऐसे डिजिट नहीं है, इसलिए हम लोगों ने प्रॉपर सीक्वेंस में उसको लिख दिया है। अब हम आते हैं नीचे। नीचे वाला जो पोर्शन है उसमें हमें ये दिखाया गया है कि अगर हमें addition subtraction करना हो तो हम लोग कैसे लिखते हैं। नीचे हमें दो नंबर्स दिए गए हैं। फर्स्ट जो नंबर है वो क्या है, six crore thirty five lakh six thousand seven hundred eighty.
और उसके साथ जो दूसरा नंबर दिया है वो क्या है, five lakh forty thousand two hundred and sixty eight. अब हम इसको ऐसे लिखेंगे, मानो कि हम लोगों को कोई इसमें प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन या डिवीज़न करना है, तो हम लोग इसको कैसे लिखेंगे। ऊपर हम लोगों ने सबसे पहले सीक्वेंस लिखी है जिससे कि हमें इजी हो, जिस प्लेस वैल्यू पर जौन सा नंबर आएगा हम उसी हिसाब से लिख सके, कोई भी हमारा इधर उधर नंबर ना हो, इसलिए हम लोगों ने ऊपर अपनी सीक्वेंस लिखी है, जो कि जो बिगनर्स होते हैं वो हमेशा लिखेंगे। बाद में हम लोग इसको जब और बड़ी क्लासेस में हो जाएंगे या और ज़्यादा लंबी addition subtraction आ जाएगी तो हम इसको छोड़ सकते हैं, लेकिन वो बड़ी क्लासेस में। अभी हम इस लेवल पर इस क्लास में लिखेंगे तो आएगा हमारा पीछे से रीड करना हम स्टार्ट करते हैं राइट हैंड साइड से, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh और करोड़। वंस प्लेस पर हम लोग फर्स्ट नंबर का लिखेंगे ज़ीरो, फिर टेंस प्लेस पर एट, हंड्रेड प्लेस पर सेवन, थाउजेंड प्लेस पर सिक्स, टेन थाउजेंड प्लेस पर ज़ीरो, जैसा कि हमें नंबर में दिया गया है। लैक्स पे फाइव, टेन लैक्स पर थ्री एंड करोड़ पर सिक्स। अब हम नीचे अगर आते हैं तो नीचे हमें सेकंड नंबर पर लिखा है, सेकंड जो नंबर है वो हमारा लैख से स्टार्ट है। अगर हम इसको राइट लेफ्ट हैंड साइड से स्टार्ट करेंगे तो वो करोड़ के नीचे आएगा, जो कि हमारी प्लेस वैल्यू गलत हो जाएगी। तो इसलिए सबसे आसान है कि हम राइट हैंड साइड से ही सारी कैलकुलेशंस करते हैं, तो लिखना भी राइट हैंड साइड से ही स्टार्ट करें। वंस प्लेस पर एट, टेंस प्लेस पर सिक्स, हंड्रेड प्लेस पर टू, थाउजेंड प्लेस पर ज़ीरो, टेन थाउजेंड प्लेस पर फोर, लैक्स प्लेस पर फाइव। ये हो गए हमारे बेसिक प्लेस वैल्यू के बेसिस पर हम लोग डिजिट्स को कैसे रखते हैं। अब हम आते हैं हमारे फर्स्ट ऑपरेशन पर, addition पर। Addition of large numbers. First हमें लाइन में यही चीज़ लिखी गई है, to add large numbers list them in columns and then add only those digits that have the same place value. सबसे पहले लार्ज नंबर को ऐड करने के लिए हमें उनको कॉलम्स में लिखना है, और जब हम उनको कॉलम्स में लिख लेंगे तो हम उनको कॉलम्स में सेम प्लेस वैल्यू पर लिख लेंगे, उसके बाद हम उसको ऐड करेंगे। नीचे हमें क्वेश्चन दिया है, find the sum of five thousand eight hundred ninety seven, seventy eight, seven hundred twenty six, five hundred eight thousand five hundred and sixty nine. इन सभी को हम लोगों ने जो सबसे बड़ी टर्म है वो देखेंगे हम। सबसे बड़ी जो टर्म है, नंबर है, वो है eight thousand five hundred and sixty nine. इस नंबर को हम लोगों को देखने पर थाउजेंड की प्लेस वैल्यू तक हमारा ये नंबर है, तो हम लोग ऊपर वन टेन हंड्रेड थाउजेंड लिख देंगे। इसमें नहीं लिखा हुआ आप लिख सकते हैं।
नेक्स्ट है हमारा, हमने फर्स्ट नंबर लिखा फाइव एट नाइन सेवन। हमेशा राइट हैंड साइड से स्टार्ट करेंगे तो सेवेंटी एट का भी एट हम राइट हैंड साइड पर वंस प्लेस पर रखेंगे, फिर टेंस प्लेस पर। फिर उसके बाद सेवन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स में सिक्स वंस प्लेस पर, टू टेंस प्लेस पर, सेवन हंड्रेड प्लेस पर। जैसे जैसे हम लोग बोलते जाते हैं हम उसके हिसाब से लिखेंगे। तो सेवन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स, तो सेवन हंड्रेड जो है वो हंड्रेड की लाइन में आएगा, ट्वेंटी जो है वो टेंस की लाइन में आएगा और सिक्स क्योंकि अकेला है तो वो वंस की लाइन में आएगा। ऐसे ही eight thousand five hundred sixty nine को हम लिख लेंगे और उसके बाद हम लोग सिंपल addition करेंगे जैसे कि हम छोटी क्लासेस में करते आए हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड क्लास में। सेवन एट सिक्स और नाइन को ऐड करेंगे, नाइन सेवन टू और सिक्स को ऐड करेंगे, एट सेवन और फाइव को ऐड करेंगे, एट फाइव और एट को ऐड करेंगे। ये हमारा addition हो जाएगा। और ये कैरी फॉरवर्ड वाला क्वेश्चन है तो हम लोग इसमें नेक्स्ट प्लेस पर, नेक्स्ट जो हमारा प्लेस वैल्यू है उसके ऊपर हम लोग कैरी फॉरवर्ड करते जाएंगे। जैसे कि सेवन एट सिक्स और नाइन, जब हम इन सभी को ऐड करेंगे तो हमारा सम आएगा थर्टी। तो हम लोगों ने क्या किया, थर्टी जो है अगर हम उसको ध्यान से देखें तो थर्टी जो है वो टेंस प्लेस पर आना चाहिए क्योंकि उसके अंदर दस दस के तीन बंडल्स हैं, टेन टेन के थ्री बंडल्स हैं, तो इसलिए हम लोग थ्री तो लिखेंगे टेंस प्लेस पर और ज़ीरो लिख देंगे वंस प्लेस पर, थर्टी बन जाएगा हमारा। ऐसे ही हम आगे जो हंड्रेड प्लेस पर आएगा उसको आगे आगे कैरी फॉरवर्ड करते जाएंगे जैसे कि हम लोग नॉर्मल अपने बेसिक addition में करते हैं। सेम चीज़ें यहाँ लिखी गई हैं। Write the numbers in columns with the thousand, hundred, tens and units lined up. कि जब आप addition करेंगे तो सबसे पहले हम लोग columns बनाएंगे थाउजेंड के, हंड्रेड के, टेंस के, यूनिट्स प्लेस के या वंस प्लेस के, और उसके बेसिस पर हम लोग फिर सारे अपने नंबर्स की डिजिट को प्लेस करते जाएंगे। नेक्स्ट है हमारा point seven eight six and nine is equal to thirty. तो हम इसमें क्या करेंगे, sum of the digits in the units column is thirty. जब हमने ऐड किया था, अभी मैंने आपको ऐड करके बताया था सेवन एट और सिक्स और नाइन को, लास्ट वाले अगर हम स्लाइड पर जाएं तो उसमें मैंने आप लोगों को बताया था ऐड करके सेवन एट सिक्स और नाइन को इसमें जो वंस प्लेस की सारी यूनिट प्लेस है, हम लोगों ने सेवन, एट और सिक्स और नाइन को ऐड किया था। जब ये ऐड हो गया तो हमारा आंसर थर्टी आ गया। तो इसमें हमें क्या बोला गया है कि जब आंसर थर्टी आ गया तो हम लोगों ने उसको क्या किया, ज़ीरो को लिखा यूनिट्स प्लेस पर और थ्री को आगे कैरी कर दिया टेंस प्लेस पर। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है the sum of the digits in the tens column after adding three is twenty seven. So we place seven in the tens place and carry two to the hundred place. Same अगर हम अपने पीछे वाले एग्जाम्पल पर जाएं यहाँ पर, तो हमें क्या दिखाई दिया, थाउज टेंस वाली लाइन में नाइन सेवन टू और सिक्स प्लस जो थ्री कैरी फॉरवर्ड हुआ था थर्टी वाला, इन सभी को ऐड करने पर हमारा है ट्वेंटी सेवन। तो इसमें हम लोग अगर ध्यान से देखें तो ये ट्वेंटी सेवन टेंस के बंडल हैं। तो जब ट्वेंटी सेवन टेंस के बंडल आ जाएंगे तो हमारे अंदर हमारे जो बंडल्स हैं वो हंड्रेड की लाइन में जाना शुरू हो जाएंगे। ये मैंने आपको लास्ट वाले उसमें सिखाया था, समझाया था। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इस टू को हंड्रेड वाली लाइन में रख देंगे, जैसे कि यहाँ पर फाइव के पास टू को कैरी फॉरवर्ड किया गया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। The sum of the digits in the hundreds column after adding two is twenty two, so we place two in the hundreds place and carry two to the thousands place. Same चीज़ है, अब हम हंड्रेड वाले कॉलम को ऐड करेंगे। हंड्रेड वाले कॉलम को ऐड करने पर हमारे पास क्या आया है, ट्वेंटी टू। तो हम लोगों ने क्या किया, ट्वेंटी टू को कैरी फॉरवर्ड करने किया, और वो कैसे किया, टू को रखा हंड्रेड प्लेस पर और ये वाली लाइन को अगर हम देखें एट सेवन फाइव और जो टू था टेंस प्लेस वाला, ट्वेंटी सेवन वाला, वो जब यहाँ पर आया था तो इन सभी को ऐड करने पर हमारा ट्वेंटी टू आया और टू को हमने थाउजेंड प्लेस पर कैरी फॉरवर्ड कर दिया और हमारा ट्वेंटी टू में से टू हमने हंड्रेड वाली लाइन पर रखा। सेम अगर हम अब आगे चलते हैं, ये हमारे तीनों पॉइंट्स क्लियर हो गए। नेक्स्ट आता है subtraction. addition का हमारा पॉइंट इतना ही था कि हमें कॉलम्स में रखने हैं, प्लेस वैल्यू के अकॉर्डिंग रखने हैं, और जैसे हम लोग बेसिक अपने addition करते हैं कैरी फॉरवर्ड करने वाले या बिना कैरी वाले, जैसा भी हमारा क्वेश्चन आता है, जैसे भी addition के लिए बोला जाता है, वैसे हम लोगों को उसमें करना है। ये हमारा बेसिक जो है वो है इसमें सिर्फ कॉलम्स में पुट करना। अगर हमने सही कॉलम्स में पुट कर दिए तो हमारा आंसर बिल्कुल करेक्ट आएगा, कहीं पर कोई भी मिस्टेक नहीं होगी। सेम subtraction में, subtracting one number from another number is to find the difference between them.
Subtraction का मीनिंग क्या होता है कि हम उन दोनों नंबर्स में अंतर ढूंढते ढूंढते हैं कि कौन सा नंबर कितना बड़ा है या दूसरा नंबर कितना छोटा है। जैसे कि 17 और 8 को यहाँ माइनस करके दिखाया गया है। अगर हम उसको ध्यान से देखें तो 17 और 8 में कितना डिफरेंस आया? 9 नंबर्स का। 17 8 से कितना बड़ा है? 9 नंबर, 9 और 8 17 से कितना छोटा है? तो 9 डिजिट्स जितना छोटा है। This is read as 17 take away 8 is equal to 9 और 17 take away 8 is 9. Also we can say 17 minus 8 is 9. ये सेम चीज़ है कि 17 उससे कितना बड़ा है या 17 के अंदर से अगर हम 8 नंबर्स को निकाल दें या 8 मान लो अगर हम छोटे बच्चों को जैसे बोलते हैं 17 टॉफ़ीज़ हैं और 17 में से 8 टॉफ़ीज़ हम लोगों ने खा ली हैं तो कितनी टॉफ़ी बच गई? तो 17 टॉफ़ीज़ में से 8 टॉफ़ीज़ को निकाल दिया गया तो 9 टॉफ़ीज़ बच गई। एग्जाम्पल में नीचे हमें दिखाया गया है 16 minus nine is equal to seven, ये हमारे छोटी क्लास वाला है। अब हम आते हैं हमारे LARGE NUMBERS में। To subtract large number list them in columns and then subtract those digits that have the same place value. ये सेम चीज़ वही चीज़ बताई गई है। सबसे पहले कॉलम्स में पुट करें, कॉलम्स में पुट करने के बाद प्लेस वैल्यू के हिसाब से पुट करने के बाद उनको सब्ट्रैक्ट करें। फाइंड द डिफरेंस बिटवीन, ये एग्जाम्पल हमें दिया गया है 7064 एंड 489। इसको इन लोगों ने दो तरीके से दिखाया है। दो तरीके से दिखाने का सेम आंसर आएगा हमारा, जैसे कि हम लोग स्कूल में करते हैं इक्वल्स एडिशन मेथड या फिर डिकम्पोजिशन मेथड। हम लोग अपने स्कूल में ज़्यादातर ये वाला मेथड यूज़ करते हैं, लेकिन जब mentalmaths का काम करते हैं हम लोग दिमाग में सोच सोच कर करते हैं तो हम लोग ये वाला मेथड यूज़ करते हैं। जैसे कि four seven zero six four four eight nine, seven thousand sixty four, four hundred eighty nine. जब हमने इन दोनों को सब्ट्रैक्ट किया तो हम लोग मन में सोचते हैं कि 14 में से 9 चले गए तो कितना आ गया 5। अब इधर अगर हम ध्यान से देखें तो 8 में से 1 तो ले लिया 14 ने, तो यहाँ बच गए 5, तो 16 में से 5 गए तो सॉरी 7, 16 में से 7 चले गए तो 7 बच गए। तो इस टाइप से हम लोग सोच सोच कर करते हैं, नहीं तो हम लोग बेसिकली तो अपने नोटबुक में हम लोग ये वाला मेथड यूज़ करते हैं। इसमें हम लोग सिंपल ये हमारा बोरो वाला क्वेश्चन है, जैसे छोटी क्लासेस में हम लोग करते हैं। बेसिक चीज़ जो इन सभी में आती है वो ये आती है कि हम लोगों को इन लोग, इन सभी को कॉलम्स में पुट करना है। जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर सेवन थाउजेंड सिक्सटी फोर को, ये हमारा आ गया थाउजेंड का कॉलम, ये आ गया हमारा हंड्रेड का कॉलम, ये आ गया हमारा टेंस का कॉलम, ये आ गया हमारा वंस का कॉलम। तो जब हमने इनको पुट किया तो अगर हम इसको देखें सेवन थाउजेंड सिक्सटी फोर को तो सही आ गया हमारा सेवन ज़ीरो सिक्स फोर, लेकिन फोर हंड्रेड एटी नाइन को फोर हंड्रेड बोला तो हंड्रेड वाली लाइन में फोर रखा, टेंस वाली लाइन में एट और वंस वाली लाइन में नाइन। तो थाउजेंड वाली लाइन में क्या आएगा यहाँ पर, जब कुछ नहीं है तो ज़ीरो मान करके हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। ये हो गया हमारा सब्ट्रैक्ट कैसे करेंगे। सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट करते टाइम भी हमारे कुछ रूल्स होते हैं। हम लोग कोई सा भी मेथड यूज़ कर सकते हैं, use the equals addition method और द डिकम्पोजिशन मेथड। नीचे है line up the thousands, hundreds, tens and unit place values for the two numbers when placing the smaller number below the larger number as shown above. इस पॉइंट को अगर हम ध्यान से देखें तो वैसे तो ये पॉइंट हमारे टीचर्स हमें हमेशा छोटी क्लास में बताते हैं, लेकिन इस पॉइंट का बेसिकली मतलब ये है कि हम हमेशा ज़्यादा में से ही तो कम को घटा सकते हैं। अगर हमारे पास कोई चीज़ पहले से कम है तो हम उस चीज़ में से ज़्यादा को कैसे माइनस करेंगे जब वो चीज़ है ही नहीं हमारे पास। तो तो ये चीज़ इन्होंने क्या बोला है, अगर हम इन दो नंबर्स को ध्यान से देखें तो इनमें से बड़ी डिजिट कौन है, ग्रेटर डिजिट, ग्रेटर नंबर कौन सा है, ये नंबर ग्रेटर है। तो हमने इस नंबर को पहले ऊपर रखना है और स्मॉलर नंबर को नीचे रखना है। ये हमारा सेकंड पॉइंट हो गया। नेक्स्ट है हमारा subtract.